दोस्तों, इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे एजुकेशन डिपार्टमेंट में जो recruitment अब देखने को मिलेगी उसके बारे में। हाल ही में कैबिनेट बैठक जो है आयोजित की गई है पीटरहॉफ शिमला में, तो काफ़ी सारे अहम निर्णय लिए गए हैं, लेकिन हमारा यहाँ पे एजुकेशन चैनल है तो हम एजुकेशन से संबंधित जो अपडेट्स हैं उन्हीं को लेकर आ रहे हैं। आप बने रहो हमारे चैनल के साथ, आने वाले समय में और भी इंपॉर्टेंट वीडियोस आपको मिलेंगे। सब्सक्राइब करो, बाकियों से भी करवाओ। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। शिक्षा विभाग में भरे जाएंगे चार हज़ार पद, कैबिनेट की बैठक में लगी मुहर। अगर आप शिक्षक बनना चाहते हैं हिमाचल प्रदेश में तो आप सभी के लिए खुशखबरी है। दोस्तों, चौबीस अगस्त दो हज़ार इक्कीस को कैबिनेट बैठक पीटरहॉफ शिमला में हमें देखने को मिली है। सीएम जयराम ठाकुर की अध्यक्षता में ये बैठक जो है इसमें अहम निर्णय लिए गए हैं। उन्हीं में से एक निर्णय है शिक्षा विभाग में विभिन्न श्रेणियों के चार हज़ार पदों के भरने को मंजूरी। हिमाचल में शिक्षकों की भर्ती का फैसला काफ़ी लंबे समय से रुका हुआ था। जो पिछली कैबिनेट बैठक थी उसके दौरान ये मंजूरी मिलने की पूरी उम्मीद थी कि ये भर्ती जो है अब शुरू हो जाएगी, लेकिन जो वित्त है उसकी ओर से फाइल अप्रूव नहीं की गई थी उस टाइम, लेकिन अब हो चुकी है। जब हम बात करते हैं टोटल चार हज़ार पदों की, तो ऐसा नहीं कि एक ही श्रेणी में आएंगे सारे के सारे पद। इनमें से एक हज़ार तीन सौ साठ पद जो हैं उच्च शिक्षा हायर एजुकेशन, दो हज़ार छः सौ चालीस जो हैं प्रारंभिक शिक्षा एलिमेंट्री एजुकेशन, तो यहाँ भरे जाएंगे। और आठ सौ दस जेबीटी, जेबीटी ध्यान रहे काफ़ी समय से एक चर्चा का विषय बना हुआ है, तो पुरानी भर्ती जो है उसके बारे में भी फैसला होगा जल्द ही, और नई भर्ती जो है आठ सौ दस पद इसके भरे जाएंगे। तो जेबीटी टेट आपका क्लियर है, तो अच्छे से तैयारी करो। जो कमीशन होगा उसकी, अगर टेट क्वालिफाई नहीं है तो व्हाट्सएप करके ज़रूर बताइएगा, हम आपकी सहायता करेंगे इसमें। आठ सौ बीस ड्राइंग टीचर्स के पद भरे जाएंगे, आठ सौ सत्तर फिजिकल एजुकेशन टीचर, पाँच सौ इकसठ कॉलेज प्रवक्ता लेक्चरर्स, दो सौ चौदह स्कूल न्यू लेक्चरर्स और दो सौ पचास पद जो हैं जूनियर ऑफिस असिस्टेंट पुस्तकालय। जूनियर ऑफिस असिस्टेंट कोर्सेज हम प्रोवाइड कर रहे हैं काफ़ी समय से और काफ़ी सफलता मिल रही है स्टूडेंट्स को, तो ज़रूर आप भी व्हाट्सएप करिएगा अगर जूनियर ऑफिस असिस्टेंट पोस्ट के लिए आप तैयारी करना चाहते हैं। सोलह कॉलेज आचार्यों सहित तबला वादकों व योगा शिक्षकों के भी पद भरने का फैसला लिया गया है। तो कुल मिला के यही अपडेट थी आज की जो कैबिनेट बैठक हुई है उसमें शिक्षा से संबंधित। बाकी सारी अपडेट्स आपको इसी चैनल के ऊपर मिलेंगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय हिमाचल।